डोनेट कार्ड और प्रोजेक्ट अर्थ के साथ जुड़कर कोविड से गुजरे हुए अनक्लेम्ड बॉडीज का डिग्निफाइड cremation करने में मदद कीजिए। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ड पे अभी डोनेट करें।
पूर्व इंटरनेशनल रेसलर सागर धनखड़ की हत्या के आरोप में सुशील कुमार ओलंपियन को फिलहाल दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इन सब के बीच जो माँ बाप हैं उन्होंने राहत की सांस ली है, क्योंकि पहले लगातार तकरीबन 15 से 17 दिन हो गए थे सुशील की गिरफ्तारी नहीं हो पा रही थी। अब गिरफ्तारी हो गई है। आपको लग रहा है अशोक जी की अब इंसाफ मिल जाएगा?
हाँ जी, इंसाफ की पूरी उम्मीद है जी। मैं चाहता हूँ इसकी पूरी जांच हो, इसने कहाँ कहाँ क्या क्या कर रखा है। दस साल से ये गैंगस्टरों से संबंध है, तो इसकी पूरी तहकीकात करी जाए, पूरी जांच और इसको कम से कम फांसी की सजा हो जी। आगे कोई गुरु अपने शिष्य के साथ ऐसा ना करे।
जिस तरह से जो है जथेड़ी का नाम आ रहा है और भी कई गैंगस्टर्स का नाम आ रहा है, ऐसे में आपको लगता है कि उस गैंगस्टर्स का भी हाथ हो सकता है सुशील कुमार के साथ मिल करके?
जी वो तो वही बताएगा किसके साथ क्या संबंध है, तो ये तो पुलिस तहकीकात करेगी तो सब आ जाएगा सामने, किस किस से क्या क्या संबंध है, किसके के लिए काम करता था, किसके कब्जे करवाता था, किससे इंट्रोशन लेता था, तो वो तो पुलिस की तहकीकात में आ जाए।
अशोक जी, सत्रह दिन तक जब गिरफ्तारी नहीं हो पा रही थी, आप सब ये कह रहे थे कि कुछ राजनीतिक और कई लोगों का प्रशिक्षण उसे प्राप्त है, इसलिए उसे बचाया जा रहा है। अब गिरफ्तारी के बाद आपको लगता है कि वो सारी फोर्सेस काम नहीं करेंगी?
जी ये तो क्या कह सकता हूँ मैं, राजनीतिक और रुतबा तो बड़ा है ही जी, पर अगर ठीक न्यायिक जांच होगी तो अच्छी तरह से तो सब कुछ सामने आ जाएगा।
पुलिस की जांच पर आपको भरोसा है या फिर न्यायिक जांच चाहते हैं?
जी पुलिस की जांच पर ही भरोसा है और न्यायिक जांच हो जाए तो और अच्छी बात है जी।
ठीक है। आ, सविता जी, जाहिर सी बात है कि आपने अपने जवान बेटे को खोया है। एक गुरु कैसे अपने शिष्य का, जिसे वो आइडियल मानता था, उसका कत्ल कर सकता है, वो भी इतनी बुरी तरह से?
मैं तो यही कहूँगी जी कि ऐसे काम की मेरे बेटे की हत्या करी है सुशील ने, तो ये तो गुरु कह कहलाने के लायक है ही नहीं, और इसको तो फांसी की सज़ा होनी चाहिए, और जो भी इसको मेडल मिले हुए हैं उनको वापस लेना चाहिए।
आप ये मांग करती हैं कि जो भी मेडल और दूसरी चीज़ें हैं, जो अवार्ड हैं, जो उसने देश का नाम किया है, वो सब कुछ वापस होने चाहिए।
वापस होना चाहिए जी। जो भी इसके मेडल हैं, जो भी इसको देश ने दिया है, इसका सब कुछ वापस लेना चाहिए और मेरे बेटे को इंसाफ मिलना चाहिए और इसको फांसी की सज़ा हुई।
अभी जिस तरह से सुशील कुमार के रसूख की बात सामने आ रही है कि जिस तरह से वो छुपता रहा रसूख का इस्तेमाल कर सक, करके, अब दिल्ली पुलिस ने उसे पकड़ लिया है। ऐसे में आपको क्या लगता है कि अब जांच ठीक से होगी या पुलिस अपना काम ठीक से कर पाएगी, क्योंकि आपके पति जो है न्यायिक जांच की भी मांग कर रहे हैं?
पुलिस तो ठीक ही कर रही है, लेकिन जी इसका जो रुतबा है, राजनीति है, तो इसका तो है इसके साथ। हमें तो पुलिस पे यकीन है कि पुलिस ठीक करेगी, लेकिन फिर भी जहाँ तक इसकी पहुँच है तो कहीं ना कहीं तो गड़बड़ करने की तो कोशिश करेगा ही।
मामा हैं, आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो ये कहना चाहूँगा कि देखिए, जो पंद्रह बीस दिन से जो स्थिति चली हुई है, तो उसमें मेन बात मैं ये कहना चाहूँगा कि हरियाणा सरकार और दिल्ली सरकार, अगर ये बच्चा अब भी दो तीन देशों से तगमे लेके आया है और सपोज करो ये ओलंपिक में तगमे ले आता तो क्या वो घर तक नहीं आते? आते ना। मगर अब दिलासा के लिए आना तो दूर की बात है, फोन तक नहीं किया। मतलब उसका खौफ इतना है कि हरियाणा सरकार भी खौफ मान रही है और दिल्ली सरकार भी खौफ मान रही है, साथ में पीएम साहब भी, क्योंकि 2017 में पीएम ने बीच में आके ही इनका <clears throat> खेल भेजने का काम करा था। नरसिंह का इसका सुशील का जो झगड़ा था उसमें खुद पीएम साहब ने बीच में आके करा था। तो क्या पीएम का, सीएम का, दोनों सीएम का इतना नहीं, मतलब फोन पे भी बात कर ले, दिलासा तो दे कुछ, मगर नहीं। मतलब आप तो पूछ रहे खौफ, ये खौफ है दोनों स्टेटों पे सुशील का। हाँ, और जो हमारे हरियाणा के अध्यक्ष हैं, बीजेपी अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़, क्या उसकी खाप का लड़का नहीं गया? उसने भी आज तक फोन करके ये नहीं कहा कि भाई मैं तुम्हारे साथ हूं, मतलब दिलासा तो दे, करे ना करे वो आगे की बात है, मगर दिलासा तो दे। वो दिलासा देने वाले भी नहीं है, इतना खौफ है इसका।
आपने देखा कि किस तरह से जो अशोक हैं और सविता हैं अपने जवान बेटे को खो चुके हैं, लेकिन इनका साफ तौर पर कहना है कि पुलिस अपना काम तो कर ही रही है, लेकिन न्यायिक जांच हो जाए, साथ ही साथ सुशील कुमार की जितने भी सरकार की तरफ से पुरस्कार मिले हैं, अवार्ड मिले हैं, वो सब कुछ वापस होना चाहिए, क्योंकि अब वो एक हत्या का आरोपी है जिसे पुलिस अब गिरफ्तार कर चुकी है।